Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan, class 7th Maths chapter 3 Data Handling exercise 3.3। इससे पहले हम दोनों एक्सरसाइजेस कवर कर चुके हैं, सबका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन वन है, use the bar graph to answer the following questions. तो फिगर 3.3 हमें देखनी है क्वेश्चन नंबर वन के लिए। हमें पूछा गया है which is the most popular pet. Most popular pet यानी कि सबसे ज़्यादा फेमस जानवर इनमें से कौन सा है। तो देखो, सबसे बड़ा बार जिसका होगा ना वही सबसे फेमस होगा। तो सबसे बड़ा बार हमें किसका दिख रहा है? कैट का, है ना। कैट्स कितने लोगों को पस, कितने स्टूडेंट्स को पसंद है? तो दस, टेन स्टूडेंट्स जो हैं उनको कैट पसंद है, एट स्टूडेंट्स को डॉग पसंद है, रैबिट्स जो है वो टू स्टूडेंट्स को पसंद है, हैमस्टर्स जो है वो लगभग फोर पॉइंट फाइव, लगभग फाइव स्टूडेंट्स को जो है वो हैमस्टर पसंद है और अदर्स बाकी बच्चों को, बाकी तीन बच्चों को दूसरे जानवर पसंद है। तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर पेट कौन सा है जिसका ग्राफ सबसे बड़ा है? तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर कौन सा हुआ? फर्स्ट वाले का जो आंसर है वो हो गया cat. Second, how many students have dog as a pet? तो डॉग कितने बच्चों का पेट है? तो डॉग आठ बच्चों का, एट। तो एट स्टूडेंट्स जो हैं उनका पेट है dog. Eight students have dog as pet, have dog as pet. तो आठ बच्चों का पेट कुत्ता है। कैट कितने बच्चों का है? कैट दस बच्चों का है। ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम लोग देखते हैं question number two. Question number two जो है इसमें हमें बोला गया है रीड द बार ग्राफ, ये वाला 3.4 वाला, which shows number of books sold by book store. तो कितनी बुक्स जो हैं बेची गई हैं बुक स्टोर के द्वारा कौन से साल में। तो हमें बताना है कि about how many books were sold in 1989, 1990 और 1992। तो 1989 में अबाउट लगभग कितनी किताबें बिकी ये हमें बताना है। तो देखो, हमें ये चीज़ जो हम पूरा ग्राफ को अच्छे से पढ़ेंगे और फिर हम समझ पाएंगे। तो देखते हैं हम ग्राफ की हमें 1989, 1990 और, और 1992 इसमें कितनी बुक्स बिकी वो हमें देखना है। तो देखो 89, 89 कहाँ तक जा रहा है? 1989 100 से ऊपर है और 200 से नीचे है। तो 1989 में अब हम इसमें ना अबाउट है ना लगभग बताना है। तो 1989 में हमें बार ग्राफ के थ्रू हम समझें तो लगभग 175 बुक्स जो हैं वो बिकी हैं।
फिर हमें 1990 का बताना है, तो 1990 का देखो कहाँ पर जा रहा है, 400 से 500 के बीच में, 500 के काफ़ी ज़्यादा पास है, तो लगभग 475। तो 1990 में लगभग 475 बुक्स बिकी हैं। कैसे, ये देखो ना 500 के पास जा रहा है। अब 1992, 1992 ये रहा और हम ऐसे करके बनाएंगे तो हम देख रहे हैं कि 200 और 300 के बिल्कुल बीचों बीच, तो 1992 में लगभग कितनी किताबें बिकी हैं, तो 250 बुक्स, बिल्कुल बीचों बीच है, तो यानी कि 250 है। तो 1989 में 175 बुक्स बिकी हैं, 1990 में 475 और 1992 में 250। तो इसमें हमें अबाउट लगभग वाली किताबें ही बतानी थी। क्वेश्चन सेकंड का सेकंड पार्ट है, in which year about 475 books were sold. तो 475 बुक्स जो है वो लगभग आ, कौन से ईयर में बिकी हैं, तो हमें दिख रहा है कि 1990, 475 लगभग बिकी हैं 1990 में। और अबाउट 225, तो 225 के अबाउट कौन से ईयर में हमारी किताबें बिकी हैं, तो अबाउट 225। तो देखो जब भी होता है ना कि अबाउट 225 है ना, तो 225 और या फिर सबसे ज़्यादा 225 के पास हमें कौन सा दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है 1992 वाला। तो 1992 वाले को आप, क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको 250 बताया है, तो यहाँ पे आप 225 भी बुक्स लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें एग्जैक्ट नंबर नहीं दिख रहा है, इसमें हमें लगभग लगभग लेकर के चलना है। तो इसीलिए जो सेकंड वाला है इसमें 475 बुक्स जो हैं वो कौन से ईयर में बिकी हैं, 475 बुक्स जो हैं वो 1990 में, और 225 बुक्स, 225 बुक्स कौन से ईयर में बिकी, बिकी हैं, तो 225 बुक लगभग 1992 में बिकी हैं। In which year were fewer than 250 book sold, तो 250 से कम, यानी कि जो मैंने लाइन बनाई है इससे भी कम बुक्स कौन से साल में बिकी हैं, तो देखो 1989 में। 1989 में जो है वो लगभग 175 किताबें बिकी हैं। तो 250 से भी कम कौन सी ईयर में बिकी हैं, तो 1989 में, 1989 में। Fourth part, can you explain how would you estimate the number of book sold in 1989। 1989 में कितनी किताबें बिकी हैं, आपने ये अंदाज़ा कैसे लगाया, ये आपको बताना है। तो देखो हम लोग अंदाज़ा कैसे लगाते हैं, यहाँ पर यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना है, 100 है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक फिर से 100 है। अब हम ये देख रहे हैं कि ये 200 के काफ़ी ज़्यादा पास की तरफ को आ रहा है और बहुत ही कम गैप बच रहा है, तो इसलिए हम लोगों ने अंदाज़ा लगाया कि लगभग ये 175 होगा, क्योंकि 100 तो हमने ये वाला प्लस कर लिया है ना, ये वाला 100 प्लस हो गया और ये वाला बहुत ऊपर तक थ्री फोर्थ ऑफ हंड्रेड तक जा रहा था।
तो ये हमारा 175 ऐसे हो गया। तो इस तरीके से हम लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया कि ये 175 ही होगा, क्योंकि वन सेंटीमीटर का मतलब हंड्रेड बुक्स है, राइट। तो इसलिए हंड्रेड ले लिया हमने और बाकी थ्री फोर्थ तक वो पहुंच रहा था और फिर इसमें हंड्रेड ले लेंगे तो हंड्रेड प्लस ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव और ये वन सेवेंटी फाइव हमने आंसर इसका बना लिया। तो हमने अंदाजे से ये वाले नंबर्स सारे के सारे लिए हैं, इसलिए नाइनटीन नाइन्टी टू में आप टू फिफ्टी या टू ट्वेंटी फाइव आपकी बुक में जो भी है उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। कुछ लोग कहेंगे कि ये बीच नीचे आ रहा है, बट मेरे अकॉर्डिंग मुझे तो काफ़ी बीचों बीच ये लग रहा है। तो इसमें अंदाजे के ही क्वेश्चंस होते हैं। तो हमने देखे दो question, question one and two. Video पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।